Dear students, इस मॉड्यूल में हम ड्यूटेरियोस्टोम्स की Radial और indeterminate cleavage के बारे में डिस्कस करेंगे। Cleavage वो प्रोसेस जिसके अंदर सेल्स जो हैं अपने आप को रैपिडली और सिंक्रोनियसली माइटोटिक डिवीजन के थ्रू अरेंज करते हुए जाइगोट बना देंगे और जाइगोट जो है उससे फिर न्यूमरस सेल्स की डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगी। अब ये जो है cleavage, इसको हम कहते हैं सिंपल वर्ड्स में रिपीटेड सेल डिवीजन्स। अब cleavage डिफरेंट टाइप के सेल्स में या डिफरेंट स्पीशीज़ के अंदर इसके सेल्स अपने आप को डिफरेंटली अरेंज करते हैं और इनका नंबर जो है वो सिर्फ इंक्रीज़ करेगा, सेल का मैस इंक्रीज़ नहीं करेगा। Cleavage के बाद जो जाइगोट की डेवलपमेंट की अगली स्टेज आती है उसको हम कहते हैं ब्लास्टूला। ड्यूटेरियोस्टोम्स के अंदर cleavage radial और इनडिटर्मिनेट होगी। Indeterminate cleavage के अंदर हर सेल्स जो है वो अपनी कैपेसिटी को रिटेन करता है कि उससे कंप्लीट एम्ब्रियो डेवलप हो सके। Indeterminate cleavage, इसके अंदर जो है पॉसिबिलिटी इन आइडेंटिकल ट्विंस की ज़्यादा होती है क्योंकि सेल्स अपने आप को एक दूसरे से सेपरेट नहीं करते और स्टेम सेल्स की डेवलपमेंट के प्रोसेस जो है that is also based upon this indeterminate cleavage cell phenomena. A cell can only indeterminate, जिसको हम रेगुलेटिव भी कह सकते हैं, जब इसके अंदर कंप्लीट सेल्स जो हैं उन्होंने अपने आप को अरेंज किया होता है दो पोल्स के ऊपर, वेजिटल पोल के ऊपर और अपर पोल के ऊपर। Radial cleavage, इसको हम होलोब्लास्टिक cleavage भी कहेंगे और ये ड्यूटेरियोस्टोम्स के अंदर एक्सीलेंट इसकी एग्जांपल मौजूद है। इसके अंदर सेल्स अपने आप को ब्लास्टोमियर्स के अगेन अरेंज करेंगे अपर टायर पे, लोअर टायर पे, और जो सेल्स की सिमेट्री इससे रिजल्ट होगी as a result of this arrangement of cells, उसको हम कहेंगे radial symmetry. Radial symmetry जो है around pole to pole axis of animal arranged है। Radial cleavage, यहाँ पे आप देखें four cells embryo, eight cells embryo, two cells are hidden behind that you can not see. Cell division has occurred so that cells are aligned directly over each other. Indeterminate cleavage, इस टाइप की cleavage के अंदर जो पोटेंशियली ब्लास्टोमियर्स हैं वो अपने आप को क्वालिटेटिवली इक्वली इक्वली इक्वी पोटेंशियल के थ्रू इनके अंदर हर सेल्स के अंदर एबिलिटी नहीं है कि वो कंप्लीट एम्ब्रियो को डेवलप कर सके, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता में अंदर क्या होगा कि इनके अंदर ये सेल्स आइसोलेट होंगे और उनकी फेट जो है वो अर्ली डेवलपमेंटल स्टेजेस पे डिटरमिन नहीं होती। इसलिए इस टाइप की क्लीवेज को हम कहेंगे indeterminate cleavage. इस डायग्राम से आप देखें, indeterminate cleavage में फर्स्ट सेल डिवीजन हुई, एम्ब्रियोलॉजिकल डेवलपमेंट हुई। अब अगर हम इस स्टेज पे if these cells are separated from each other, तो हर सेल के अंदर एक पोटेंशियल मौजूद है कि उससे एंटायर ऑर्गेनिज्म डेवलप हो सके।